चलो अब आज की डिस्कशन है trigonometry का जो हमने सेकंड टेस्ट दिया, जो कि बहुत सिंपल था, पर स्टिल कई बार हम क्वेश्चंस में ब्लॉक हो जाते हैं, इसलिए एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो ये था trigonometry का सेकंड टेस्ट, trigonometry टेस्ट 2। इसके क्वेश्चंस पे एक बार देख लो, बहुत इजी इजी थे, पर देखो मेन काम याद रखना trigonometry में क्या है कि हमें फॉर्मूले बिल्कुल वैसे याद हों जैसे हमें अपना नाम याद है। याद रखना ये बात, जैसे बिल्कुल हमें बिल्कुल क्लैरिटी में पता है कि sine A plus B sine A cos B plus cos A sine B, या cos A plus B cos A cos B minus sine A sine B. और जैसे मैंने कई बार क्लास में भी बोला है कि हमें ये ऐसे भी देखने आने चाहिए, cos A cos B minus sine A sine B, हमें ये यहाँ से यहाँ भी देखने आने चाहिए और यहाँ से यहाँ भी देखने आने चाहिए। कई क्वेश्चंस में आप लोग नोटिस करोगे कि हमें ये दिया होता है और हमें ये बनाना होता है, तो वो चीज़ को पकड़ना भी इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने कई बहुत सारे क्वेश्चंस में क्लास में ये बात बताई भी है, पर फिर भी हमें आना चाहिए ये। अब चलो ये था फर्स्ट क्वेश्चन और बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था। देखो ए प्लस बी बराबर था 45 डिग्रीज के, तो tan A tan B का कनेक्शन बनाने को कहा गया, प्रूव करने को कहा गया। तो अब इन क्वेश्चंस में मैंने बताया है कि या तो एल एच एस से आर एच एस बनाने की करो, या आर एच एस से एल एच एस, या दोनों को सिंप्लीफाई करो, या फिर क्या करो कि यहाँ से यहाँ पहुँचने की करो। तो इस क्वेश्चन में मैं यहाँ से यहाँ जाने की करता हूँ। कैसे? tan A plus B कितना हो गया, tan 45 degree that is 1, which is tan A plus tan B upon 1 minus tan A tan B, ये कितना हो गया 1। अब ये तो देखो ये तो गिवन है ना, तो इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया, वहाँ से tan A plus tan B plus tan A tan B, tan A tan B plus वो बराबर आ गया simply tan A tan B इधर इधर जाके ये बराबर आ गया 1 के, ये बन गई टर्म। तो अब जरा इसको ध्यान से देखो, इसको अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करो ना तो ये भी 1 plus tan A plus tan B plus tan A tan B ही बना हुआ है। तो हमें दिखा कि हमने जो प्रूव करना है और ये सेम तरह के बन गए ना, बस यहाँ पे एक 1 ऐड कर दो, यहाँ पे एक 1 ऐड कर दो, तो ये वही बन गया जो कि ये लेफ्ट हैंड साइड है इज इक्वल टू 2। तो हो गया प्रूफ। तो सिंपली यहाँ पे हेंस प्रूव लिखो, स्माइल करो और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। अब ये भी सेम पैटर्न का था, इसमें कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो जो मैंने सिखाया है उसकी समझ थी। देखो tan A upon tan B बराबर है के के। देखो इस क्वेश्चन में मुझे ना यहाँ से हिंट पकड़ना चाहिए था कि k minus one upon k plus one बनाया हुआ है, तो कहीं ना कहीं हमें विजिबल था कि इस क्वेश्चन में कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो का रोल होगा। कैसे होगा? जैसे हमने क्लास में करा हुआ डिस्कस। अब सिंपली यहां से हमें क्या मिल गया, tan A minus tan B upon tan A plus tan B, ये बराबर है k minus one upon k plus one के। अब tan A को लिख लो sine A upon cos A, इसको sine B upon cos B, ऐसा ही नीचे भी एलसीएम लोगे simply sine A minus B upon sine A plus B बन जाएगा, और ए प्लस बी सी है तो सिंपली वो साइन सी बन जाता, उसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये टर्म बन गई। This was again a very simple question, बस हमने करना राइट तरीके से था। इस क्वेश्चन में भी एज सच कोई ट्रिक नहीं थी, बस साइन ए देखो इसमें नोटिस करना था कि जो ए है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, जो बी है वो नोटिस करो कि थर्ड क्वाड्रेंट में है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव है, साइन भी नेगेटिव होगा। फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन ए कितना था थ्री बाय फाइव, तो कॉस ए कितना होगा four by five, tan A कितना होगा थ्री बाय फोर, तीनों पॉजिटिव क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट है। इसमें कॉस बी बराबर है माइनस ट्वेल्व बाई थर्टीन के, साइन बी बराबर होता माइनस फाइव बाई थर्टीन के, और टैन बी बराबर होता फाइव बाई ट्वेल्व के। देखो टैन पॉजिटिव होगा थर्ड, थर्ड क्वाड्रेंट में, साइन नेगेटिव और कॉस नेगेटिव। उसके बाद सिंपल हमने फॉर्मूले एक्सपैंड करने थे। साइन ए माइनस बी कितना होता है, sine A cos B minus cos A sine B, sine A cos B minus cos A sine B. बस इस बात का ध्यान रखना था कि इसको नेगेटिव लेना था, इसको पॉजिटिव लेना था। So this was the only trick, otherwise this was a very simple question. अब देखो यह बिल्कुल फ्री के मार्क्स थे, बस काम की बात क्या थी कि इसमें जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले शुरू में बताया उसी बात को राइट तरीके से ऑब्जर्व कर पा रहे हो। इस क्वेश्चन में देयर वाज नो स्किल, बस जो हम लोगों ने क्लास में सुना था उस बात को हम लोग राइट तरीके से ऑब्जर्व कर पा रहे हो। कैसे? अब देखो इस क्वेश्चन में हमें ये टर्म गिवन थी, तो इस टर्म में क्या हमें दिखता है कि एक तरीके से ये cos x cos y minus sine x sine y लिखा हुआ है। अब cos x cos y minus sine x sine y, ये तो अपना फॉर्मूला है cos x plus y का, तो ये किसी ने cos x plus y का फॉर्मूला दिया हुआ था, वो क्या लिख बन गया cos x, x कितना है 45 minus a plus y 45 minus b degrees है, तो ये आ गया cos 90 degrees minus bracket में a plus b and cos 90 minus theta is sine theta. तो जो बच्चा इस क्वेश्चन में कंफ्यूज होता वो इनको एक्सपैंड करने लग जाता, जो कि सिली मिस्टेक होती, पर ये बिल्कुल ही 10 सेकेंड्स में सॉल्व होने वाला क्वेश्चन था अदरवाइज।
ये मैंने क्लास में भी कई बार कराया है और आपका होना भी चाहिए था। इस क्वेश्चन में देखो डायरेक्टली बात नहीं बन रही, तो हमें इसको तोड़ना चाहिए था कि भाई इन्होंने कैसे बना दिया। तो हमने tan 70 degrees, tan 50 degrees और tan 20 degrees का कनेक्शन सोचा कि इनके बीच में क्या रिश्ता है, इनके बीच में क्या रिश्ता है। हमें देखो, हमें इन्होंने कहा कि ये रिलेशन क्रिएट करो, हम डायरेक्टली नहीं कर पा रहे। तो trigonometry में मैंने सिखाया है कि अगर रिलेशन हम डायरेक्टली क्रिएट नहीं कर पाते तो हमें सोचना होता है कि इसको किस तरीके से हम यहाँ पे टर्म को कैसे क्रिएट करने की करें, ये कैसे बनाने की करें। तो हमने देखा अच्छा tan 70, tan 50, tan 20 के बीच में कनेक्शन बनाना है। तो हमें समझ में आया कि tan 70 degrees को लिख सकते हैं tan 50 plus 20, कोई फर्क नहीं। Now this is tan 50 degrees plus tan 20 degree upon 1 minus tan 50 degree tan 20 degree, ये बराबर है tan 70 degree के। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करा तो tan 70 degree minus tan 20 degree tan 50 degree tan 70 degree, ये बराबर आ गया tan 50 degree plus tan 20 degree के। अब इस क्वेश्चन में अकेली ट्रिक ये थी कि नोटिस करो कि जो tan 70 degree है वो एक्चुअली cot 20 degree है। सारी गेम इस बात में थी। Cot 20 degree और tan 20 degree multiply होके ये दोनों 1 हो जाते हैं, तो अकेला tan 50 degree बचा। इसको इस तरफ ले आओ तो ये 2 tan 50 degree हो जाता, और ये प्रूव हो गया कि tan 70 degree is equal to 2 tan 50 degree plus tan 20 degree. देखो पता है जब ये क्लास में जो हम लोग क्वेश्चंस करेंगे ना, जो क्लासेस लगाओगे, उसके बाद जब असाइनमेंट्स करोगे और जब टेस्ट दोगे, इन सब के बाद trigonometry में हमारा फ्लो ज़बरदस्त बनेगा। जितने बच्चे कहीं भी पढ़ रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, कुछ भी कितने अजीब से अजीब कर रहे हो, हम लोग उन सबसे आगे निकलेंगे। बस आप लोगों ने जो अपना मोमेंटम है वो राइट रखना है। वो राइट मोमेंटम क्या है कि क्लासेस जैसे जैसे बताया जा रहा है डिसिप्लिन से अटेंड करनी है, असाइनमेंट्स करनी ही करनी है कंप्लीटली कॉपी पे, और बाद में टेस्ट देना ही देना है, बहाने नहीं बनाने, कोई बहाना नहीं बनाना। गड़बड़ क्या होगी कि आपके पास नए तरह के बहाने आएंगे कि मुझे एलियन उठा के ले गए थे, मुझे मार्स पे रखा 15 दिन, तो मैं टेस्ट नहीं दे पाया। तो आप लोगों ने एक्सक्यूजेस क्रिएट नहीं करनी, जब टेस्ट होगा तो टेस्ट देना ही देना है। तो it would be hurting, it would, this is a hurting process, क्योंकि आप लोग जब टेस्ट देते हो, इतनी रेगुलरिटी में रहते हो, तो 100 बार आपके दिमाग में आता है कि इतना काम हमसे नहीं हो रहा। यही काम है, मतलब याद रखना कि this is a learning which comes only after taking the complete pain. So you have to take the complete pain, it is your task. ये मेरा काम नहीं है, ये आपका काम है। तो आपने वो काम करना ही करना है, उसके बिना कुछ नहीं होगा, कोई इंप्रूवमेंट नहीं होगी बिना टेस्ट दिए और असाइनमेंट कंप्लीट करे, क्लासेस लगाए। ये बिल्कुल ही फ्री के मार्क्स थे। याद है मैंने साइक्लिकल क्वेश्चंस ये टर्म कराई हुई है, इसमें एक को तोड़ लो, sine B cos C minus cos B sine C, upon cos B cos C. First term को देखा बस हमने, तो अब इसको डिवाइड करो, इसको इसके नीचे ले जाओ, तो ये बन गया sine B upon cos B which is tan B minus tan C. ऐसे नेक्स्ट बन जाता tan C minus tan A, फिर अगला tan A minus tan B, तो सारे कैंसिल होके आंसर आ गया जीरो। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये भी। इस वाले में देखो ये बिल्कुल सेम तरह का था, इसमें हमने कनेक्शन क्रिएट करना था between cot x, cot two x, cot three x. Directly तो कनेक्शन बन नहीं रहा, तो कॉट का उल्टा क्या होता है टैन, तो मेरे मन में आता है कि टैन थ्री एक्स को तोड़ लो tan two x plus x में, इसको लिख लिया tan two x plus tan x upon one minus tan two x tan x, tan A plus B का फॉर्मूला लगा दिया, this is equal to tan three x. अब हमें टैन तो चाहिए नहीं, हमें तो कॉट चाहिए, तो इसको कन्वर्ट कर लो कॉट में, ये बन गया one upon cot three x is equal to one upon tan two x, one upon cot two x, this is cot, और ये one upon cot x whole divided by LCM ले लोगे जब इसको कॉट कॉट में कन्वर्ट कर दो, ये बन जाएगा cot two x cot x minus one. LCM लेके सिंपली आ जाएगा, ये मैंने एक नीचे टर्म मिस कर दी, लिख दे रहा हूँ cot x plus cot two x upon cot x cot two x minus one. इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, डायरेक्टली आंसर बन गया। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ईजी था, बस हमें ये बात को सोचना था कि भाई मुझे कॉट का तो फॉर्मूला आता नहीं, टैन का तो आता है, तो टैन बना दो फटाफट कॉन्फिडेंस से। तो चलो this was the end of the discussion of this test. बहुत सिंपल था, पर हमसे सारे होने चाहिए थे और बहुत जल्दी होने चाहिए थे, होने ही नहीं चाहिए थे, जल्दी भी होने चाहिए थे, स्पीड पे क्वेश्चन होने चाहिए थे कि बहुत ईजी है। चलो अब ऐसे ही नेक्स्ट टेस्ट भी प्रॉपरली रिवाइज करके देना। देखो बस ऐसे टेस्ट में मार्क्स आते रहे ना तो आपको कॉन्फिडेंस बनता रहेगा। चलो ऑल द बेस्ट।